सो, बात करेंगे classic Physique डिवीजन की। AMATEUR OLYMPIA में प्रो कार्ड के लिए लड़ाई शुरू है दोस्तों। classic Physique डिवीजन में तीन चार ही एथलीट थे जो मुझे उनका नाम पता था और उनको देखा मैंने इस डिवीजन में। बात करेंगे फर्स्ट एथलीट, इनका नाम pro mohsad, ऐसा उन्होंने इंस्टाग्राम पे उनका नाम आईडी है और आप देख सकते हैं फ़ोटो। उनकी फिजिक इंस्टाग्राम पे तो काफ़ी ज़्यादा तगड़ी और डेवलप नज़र आती है, बट स्टेज पे इस बिग एथलीट के लाइनअप में इतने ज़्यादा अच्छे नहीं दिख रहे थे। वन वन फाइव थ्री उनका जो ट्रक नंबर आप देख सकते हैं सेंटर में। फिजिक काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी डोमिनेटिंग थी, बट उतनी ज़्यादा ह्यूज साइज़ ना होने की वजह से मुझे नहीं लगता कि उनको प्रो कार्ड मिलेगा, बट कोशिश काफ़ी अच्छी थी उनकी। उनके बॉडी में पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है और साइज़ अगर अच्छी लेके आते तो अच्छा और प्लेसिंग ला सकते हैं। कंडीशन उनकी काफ़ी तगड़ी थी, अच्छी थी, मुझे पसंद आई। और नेक्स्ट बात करेंगे dipaknnanda साहब आए जब लाइनअप में तो वन साइडेड विनर मुझे लग रहे हैं dipaknnanda, और इस बार डेफिनेटली dipaknnanda जो है classic Physique डिवीजन का प्रो कार्ड अपने साथ लेके जाएंगे दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा तगड़ी उनकी फिजिक है, स्पेशली जो कंडीशन है, क्रिस्पी कंडीशन उनकी काफ़ी तगड़ी लगती है। लोअर बॉडी की साइज़ उतनी ज़्यादा नहीं, बट जो उनके क्वाड्स है उस उन क्वाड्स में भी सेपरेशन आप देख सकते हैं, फाइबर्स विजिबल देख सकते हैं। मिड सेक्शन काफ़ी ज़्यादा तगड़ा और एक काफ़ी डार्क टाइनिंग करके आए थे, प्रोटैन उन्होंने यूज़ की, जो डार्क कलर था काफ़ी ज़्यादा सूट कर रहा था, काफ़ी शाइनी लग रही थी उनकी फिजिक पूरे लाइनअप में। उनकी जो कैटेगरी है उनके पूरे लाइनअप में dipaknnanda काफ़ी ज़्यादा उभर के दिख रहे थे और शायद ही कोई उनसे अभी इस प्रो कार्ड को लेके छीन सकता है, मतलब कोई और शायद ही जीतेगा। बट लाइनअप इनका काफ़ी ज़्यादा तगड़ा था, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए सारे के सारे एथलीट, काफ़ी ज़बरदस्त लग रही थी डिवीज़न और बहुत टाइम लगा जजेस को। फर्स्ट जो प्री जजिंग का जो फर्स्ट राउंड था, जो फर्स्ट कॉल आउट था, उसमें एथलीट्स को बुलाने के लिए उनको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम तक उन्होंने पोजिंग भी कराई एथलीट से और बार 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 पोजिंग कराए जा रहे थे। और नेक्स्ट एक एथलीट जिनका नाम israr stayed नाम है उनका इंस्टाग्राम पे, ये एथलीट आप देख सकते हैं फ़ोटो में, ये भी आए थे वहाँ पे। लास्ट टाइम शायद उन्होंने बॉडी बिल्डिंग कैटेगरी में कम्पीट किया था और इस बार उन्होंने classic Physique डिवीजन में कम्पीट किया है, बट इनको फर्स्ट कॉल आउट में नहीं बुलाया गया, इनको शायद सेकंड या थर्ड कॉल आउट में बुलाया गया था। इस वजह से इनकी जो प्रो कार्ड की जो जर्नी है शायद अभी यहाँ पे उनको प्रो कार्ड नहीं मिलेगा, बट उनकी भी काफ़ी ज़बरदस्त फिजिक है, काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है एथलीट में, काफ़ी ज़्यादा बड़े एथलीट है, साइज़ काफ़ी अच्छा है, कंडीशन उतनी अच्छी शायद ना ला, नहीं लेके आ पाए, जजेस ने उनको प्रेफरेंस नहीं दी, बट uh, कोई बात नहीं, काफ़ी ज़बरदस्त उनकी फिजिक थी और काफ़ी तगड़ा ये डिवीजन था दोस्तों। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखना और कौन सा एथलीट जीतेगा और आपके फेवरेट एथलीट इसमें कौन है, कौन कौन किस किस एथलीट को आप पहचानते हैं इस पूरे लाइनअप में, मुझे कमेंट बॉक्स में उनके नाम लिख के ज़रूर बताइए।